ऐसा क्या हुआ जो कनाडा के राजनयिक को पाँच दिन के भीतर भारत छोड़ने की बात की जा रही है, यानी कि पाँच दिन में आपको भारत छोड़ना पड़ेगा। तो ऐसी क्या घटना घटित हुई, ऐसा क्या हुआ जो कनाडा के राजनयिक को बोला जा रहा है कि भाई पाँच दिन के भीतर आप भारत को छोड़ दें। तो घटना शुरू होती है बेटा, इसकी शुरुआत हम देखेंगे कि एक नागरिक है कनाडा का जो खालिस्तानी समर्थक भी बताया जा रहा है, निज्जर, ठीक है। तो hardeep singh nijjar पूरा नाम है इनका, और इनको लेके एक स्टेटमेंट जारी किया कनाडा के पीएम justin trudeau ने अपनी ही संसद में कहा कि हमारे नागरिक hardeep singh nijjar की हत्या के पीछे भारत का हाथ है और हम इसकी जांच कर रहे हैं। यदि जांच में पाया जाता है कि भारत की खुफिया एजेंसी का हाथ है इसमें, तो हम भारत के खिलाफ कार्रवाई करेंगे। ऐसा स्टेटमेंट दे ही रहे थे संसद में कि कुछ समय बाद उनकी विदेश मंत्री ने अगला स्टेटमेंट दिया मीडिया को कि हमने भारत के एक उच्च राजनयिक को निष्कासित कर दिया, यानी बर्खास्त कर दिया है, और वो कनाडा छोड़ के जाए यहाँ से। तो जब उन्होंने निष्कासित किया तो निष्कासित की कार्रवाई में भारत कैसे चुप बैठ सकता था, जबकि भारत का उसमें कोई हाथ नहीं है। और भारत का कहना है कि जब जी ट्वेंटी में कनाडा पीएम आए थे तो उन्होंने ये बात यहाँ भी कही थी, लेकिन भारत ने उनकी सारी बातों को खारिज किया था। और कनाडा जाने के बाद justin trudeau इस स्टेटमेंट को देते हैं, उसके बाद उनकी विदेश मंत्री कार्रवाई करती हैं भारत के राजनयिक पे और भारत के राजनयिक को निष्कासित कर देती हैं। तो भारत की विदेश नीति में और वर्तमान हमारे प्रधानमंत्री की एक खासियत है कि वो कभी चुप बैठने वाले नहीं है, हमेशा कार्रवाई करते हैं, यानी ईंट का जवाब पत्थर से मिलता ही मिलता है। और भारत के राजनयिक के, भारत के प्रधानमंत्री ने किया भी ऐसा ही, विदेश मंत्रालय में बुलाया उनके राजनयिक को और बुला के बोला, मात्र चार मिनट की मुलाकात हुई और उस चार मिनट की मुलाकात में ऐसा बोल दिया कि आपको मात्र पांच दिन में जाइए और पांच दिन में भारत को छोड़ के यहाँ से जाए। तो उनका जो उच्च राजनयिक था उसकी ऐसा स्टेटमेंट दिया गया और उनको बोल दिया गया कि आपको भारत छोड़ना पड़ेगा पांच दिन के भीतर। लेकिन अब देखेंगे hardeep singh nijjar है कौन और इस व्यक्ति को इतना हाईलाइट कैसे किया जा रहा है कि ये दो देशों के बीच में, जबकि अभी जी ट्वेंटी में दोनों देश ठीक थे और आज दो देशों के बीच में एक अशांति का कारण बना हुआ है निज्जर। तो निज्जर बेटा एक खालिस्तानी समर्थक इंसान था जो उन्नीस सौ बानवे से बानवे में भारत से भागा, फर्जी पासपोर्ट के द्वारा, और फर्जी पासपोर्ट से पहुंचा कनाडा में। जैसे ही कनाडा में पहुंचा तो फर्जी पासपोर्ट था तो नागरिकता मिलने का कोई चांस नहीं था। उसने कहा कि मैं एक शरणार्थी हूं और शरणार्थी को नागरिकता दी जाए। तो उसने जो शरणार्थी वाली चीजें रखी वो भी कनाडा सरकार ने खारिज कर दी और नागरिकता फिर नहीं मिल पाई उसे। फिर आगे चल के उसने क्या किया कि वहां की जो महिला थी उस महिला से शादी कर ली और शादी करने के बाद वो वहां का नागरिक बन जाता है। अब नागरिक बनने के बाद अपने काम की शुरुआत करता है वो एक प्लम्बर के रूप में, यानी एक प्लम्बर जो खालिस्तानी इतना बड़ा नेता बन गया। आप देखिए, एक प्लम्बर प्लम्बर से उसने अपने जीवन यापन के लिए शुरुआत की कनाडा में, और जीवन यापन के बाद वहां का एक समूह था बब्बर इंटरनेशनल, वो उस बब्बर इंटरनेशनल में वो शामिल हो गया, उस बब्बर इंटरनेशनल का सदस्य बन गया। उसके बाद आप आगे देखेंगे तो Sikh for justice, Sikh for justice एक संस्था थी वहां, वो उसका सदस्य बना और उसका सदस्य बनने के बाद वो इतना घुसता चला गया इन चीजों में कि आगे चल के उसने खालिस्तानी टाइगर फोर्स बना लिया अपना खुद का। और खालिस्तानी टाइगर फोर्स बनाने के बाद अब वो खालिस्तानी गतिविधियों को आगे बढ़ाने लग गया। और भारत में भी उसने क्या किया कि जो युवा लोग थे पंजाब में, उसमें फंडिंग शुरू करना, लोगों की विचारधारा को भी पहुंचाना, खालिस्तानी विचारधारा को, और सपोर्ट भारत में बढ़ाना, ये करने लग गया। ऐसा करने की वजह से एनआईए ने क्या किया कि इसको मोस्ट वांटेड की लिस्ट में डाल दिया हरदीप सिंह गुज्जर को। जब मोस्ट वांटेड की सूची में पड़ा, उसके बाद 2022 में जाके एनआईए ने इस पर 10 लाख का इनाम घोषित किया। यानी कि कनाडा का नागरिक जिसका justin trudeau इतना आप देखेंगे इतना सपोर्ट कर रहे हैं, आप उसका इतिहास देखें तो इतिहास कैसा है, ठीक है, तो उसका इतिहास ये रहा है। और ये इतिहास होने के बावजूद भी उस नागरिक का सपोर्ट किया जा रहा है किसके द्वारा, कनाडा सरकार के द्वारा। तो ऐसा जो उनका नागरिक जिस पर 10 लाख का इनाम है, मोस्ट वांटेड रहा है एनआईए के द्वारा, फिर भी कनाडा के justin trudeau उसको सपोर्ट कर रहे हैं, ये कहीं ना कहीं शोभा नहीं देता है, लेकिन उनके द्वारा सपोर्ट किया जा रहा है और भारत ने कार्रवाई कर दी है। सेम उसी तरीके से जैसे कि पाकिस्तान में सर्जिकल स्ट्राइक हुई, यदि मान के भी चलिए हमने यदि मारा है, भारत सरकार ने मान लेते हैं कि भारत की खुफिया एजेंसी ने मारा है निज्जर को, तो यदि मारा है तो आप सोचिए भारत ने बहुत बड़ी कार्रवाई की है। फिर सेम वैसी कार्रवाई जैसी पाकिस्तान सरकार के साथ हमने सर्जिकल स्ट्राइक की थी, तो सेम वैसी कार्रवाई की है हमने कनाडा सरकार के साथ, यदि ऐसा हुआ है तो। लेकिन भारत सरकार इसको बिल्कुल मना कर रही है कि हमारा कोई भी इसमें शामिल नहीं है, ना हमारी खुफिया एजेंसी और ना हम, लेकिन उसके साथ कार्रवाई की जाती है। और ऐसा नागरिक है, आपने देखा कि नागरिक मोस्ट वांटेड है। तो ये बेबुनियाद चीजें हैं कनाडा सरकार के द्वारा जो अपनाई जा रही हैं। और ये रहा इस मामले को जो इतना हाईलाइट किया जा रहा है कनाडा सरकार के द्वारा। आशा करता हूं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी, तो चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।